Hello everyone, myself Akansha Vishnoi. Welcome back to my YouTube channel Study with Akansha. Hope you all are well. So guys, आज का हमारा ग्रामर का नेक्स्ट टॉपिक है phrases, यानी कि वाक्यांश। सो गाइस, वीडियो को लास्ट तक देखिए अच्छी तरीके से समझने के लिए, एंड आप लोग मुझसे Instagram एंड एफबी के थ्रू भी कनेक्ट हो सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। And if you like my video then please like, share, subscribe and press the bell icon, ताकि आप लोगों को आने वाले फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन सही समय पर मिलती रहे। सो, आज का टॉपिक होने वाला है बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, सो वीडियो को एंड तक देखें। चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं, जो कि है हमारा phrase यानी कि वाक्यांश। इससे अर्थ निकल रहा है वाक्यांश यानी वाक्य का अंश, उसे हम English में कहते हैं phrase. एक बार डेफिनेशन देख लेते हैं इसकी। In everyday speech a phrase is any group of words often carrying a special idiomatic meaning. And एक डेफिनेशन हमारी ये भी हो सकती है, एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स, शब्दों का ऐसा समूह, that makes sense but not complete sense, जिसका मतलब तो निकलता है बट कंप्लीट मीनिंग उसका नहीं निकलता है, is called phrase, phrase कहलाता है। ये है हमारी definition, a group of words that make sense but not complete sense, शब्दों का ऐसा समूह जिसका अर्थ निकलता है बट कंप्लीट पूरा अर्थ उसका नहीं निकलता है, वो हमारा phrase कहलाता है। ऐसे शब्दों के समूह को phrase कहते हैं जो संपूर्ण अर्थ, जो अपूर्ण अर्थ प्रकट करता है। अपूर्ण यानी अधूरा, अर्थ की अभिव्यक्ति पूर्ण रूप से नहीं होती, इसमें कर्ता एवं पूर्ण क्रिया नहीं रहती है। For example, on the table, ये हमारा क्या है, phrase. इससे हमें कुछ पता चल रहा है, ऑन द टेबल बस एक हमारा शब्दों का समूह है। बट अगर हम यहाँ लिख दें the book is, the book is on the table, तो ये क्या हो गया, यहाँ पे हमारा पूरा सेंटेंस बन गया और ये है हमारा phrase. आगे मैं अभी आपको एग्जाम्पल एंड पूरा phrase के बारे में बताती हूँ। चलिए गाइस, अब एग्जाम्पल के थ्रू कुछ सेंटेंसेस हम देख लेते हैं phrases का।
The principal with his staff came to my house on my birthday. ये हमारा कंप्लीट सेंटेंस है। इसमें हमारा phrase क्या है? विद हिज स्टाफ, ये हमारा हो गया यहाँ पे phrase. अगर ओनली सिर्फ यही लिखा हो विद हिज स्टाफ, स्टाफ के साथ, तो इससे कुछ पता चल रहा है, वाक्य का अर्थ पता चल रहा है स्टाफ के साथ, बट वो कंप्लीट नहीं है। तो यहाँ पे ये हमारा हुआ phrase. उसी तरीके से ऑन माय बर्थडे, मेरे बर्थडे पर, यहाँ पे भी वाक्य का अर्थ है बट कंप्लीट अर्थ नहीं है, तो ये हो गया हमारा phrase. उसी तरीके से सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं अपना। In the dark of the night, रात के अंधेरे में, ये एक हमारा phrase है। पता चल रहा है रात के अंधेरे में, एक वाक्यांश है, वाक्य का अंश है, बट इसमें यहाँ पे कंप्लीट मीनिंग इसका पता नहीं चल रहा है। अगर ये, अगर यहाँ पे मैं लिख दूं she was lost in the dark of the night, वह रात के अंधेरे में खो गई, तो ये यहाँ पे कंप्लीट सेंटेंस बन गया और इसका मीनिंग भी पता लग गया हमें। नाइस नेबर, अच्छे पड़ोसी, शब्द वर्ड का अर्थ पता लग रहा है, शब्द का क्या अर्थ है, बट कंप्लीट सेंस नहीं है। अगर हम यहाँ पे लिख दें we have a nice neighbour, तो ये हो गया हमारा complete sentence with complete sense. उसी तरीके से the last sandwich, last sandwich मतलब अंतिम सैंडविच। अगर यहाँ पे लिख दें हम who ate, who ate the last sandwich, अंतिम सैंडविच किसने खाया, तो यहाँ पे ये कंप्लीट बन गया हमारा सेंटेंस। तो ये होता है हम, ये हो गया हमारा phrase द लास्ट सैंडविच। इस तरीके से हमें phrase का पता करना होता है। चलिए अब आगे देखते हैं। सो गाइस आगे देखिए, there are five main types of phrase. Phrase हमारे पांच प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? Noun phrase, verb phrase, adjective phrase, adverb phrase and prepositional phrase. ये हमारे फाइव टाइप्स के phrases होते हैं। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं। noun phrase का एग्जाम्पल देखिए, एनिमल्स नीड वाटर। अगर यहाँ पे होता एनिमल्स नीड तो ये phrase है, बट एनिमल नीड वाटर, तो यहाँ पे पूरा सेंटेंस बन गया।
तो यहाँ पे एनिमल क्या हो गया हमारा? नाउन, तो ये हो गया हमारा noun phrase. उसी तरीके से verb phrase, we have been working since nine A M. यहाँ पे हैव बीन वर्किंग ये हो गया हमारा verb phrase, क्योंकि यहाँ पे ये हमारी क्रिया है, हैव बीन वर्किंग। उसी तरीके से third point is adjective phrase, he has a clever ideas. यहाँ पे क्लेवर क्या हो गया हमारा adjective. Fourth point is adverb phrase, he spoke very softly. यहाँ पे वेरी सॉफ्टली क्या हो गया हमारा एडवर्ब, तो ये हो गया एडवर्ब phrase हमारा। उसी तरीके से prepositional phrase, the they were they were arguing about money, तो अबाउट मनी यहाँ पे हमारे क्या है प्रीपोजिशन, तो ये हो गया हमारा prepositional phrase. इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है कि हमारे फाइव टाइप के phrases होते हैं और कैसे आपको उनकी पहचान करनी है वो मैं आपको बता चुकी हूँ। Phrase यानी वाक्य का एक अंश जिसका अर्थ स्पष्ट ना हो। होप गाइस आप लोगों को समझ में आया होगा। एंड कहीं भी कोई भी डाउट होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। एंड वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई हो तो आप लोग अपने फ्रेंड सर्कल में एंड रिलेटिव्स में भी शेयर कर सकते हैं। And if you like my video then please like, share, subscribe and press the bell icon, ताकि आप लोगों को आने वाले फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन सही समय पर मिलती रहे। एंड गाइज आप लोग मुझसे Instagram एंड एफबी के थ्रू भी कनेक्ट हो सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए गाइज मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you so much.